हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Jacpur पे। आज के इस वीडियो में हम लोग Class 9 ka English का most important objective question answer लेकर आए हैं, जो आने वाला दिन आपका 1 March को आप लोगों का जो final exam होने वाला है उसके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, शुरू से लेकर अंत तक बने रहना है। और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे जाए। तो सबसे पहला सवाल देखिए यहाँ पर क्या बोल रहा है कि Tommy walked away with the dash book beneath his arm, यानी जो टॉमी जो था वो अपने बाह में किस तरह का बुक को दबाकर चला गया था। तो यहाँ पे आपको बताना है टॉर्न बुक था, डस्टी बुक था या फिर मैजिकल था। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा डस्टी बुक था, यानी एक मटमैला बुक था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर आते हैं 2 पे। क्वेश्चन नंबर 2 में कह रहा है आपसे according to Margie's in an older time schools were, यानी मार्गी के अनुसार आपको बताना है कि पुराने समय में जो स्कूल होता था वो कैसा होता था, बड़ा होता था, ब्राउन होता था, फन्नी होता था, स्टूपिड होता था, कैसा स्कूल होता था पुराने समय में। तो पुराने समय में जो स्कूल होता था मार्गी के अनुसार वो कैसा होता था, फन्नी होता था। कैसा होता, फन्नी स्कूल हुआ करता था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 3 पे आओ। क्वेश्चन नंबर 3 में आपसे कहा जा रहा है कि whose father knew as much as teacher. ठीक है, मतलब इसका कहने का है, क्या बोल रहा है ये, कह रहा है कि उसके पार्ट का, whose father knew as much, whose father knew as much, ठीक है, मतलब, अ, किसके पिता एक शिक्षक जितना ज्ञान रखते थे। ठीक है, किसके पिता जो थे, अ, एक शिक्षक जितना ज्ञान रखते थे, टॉमी के, मार्गिस के, ब्लेयर के या फिर इवलियन के। तो किसके पिता रखते थे यह आपको बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा किसका, टॉमी का। किसका हो जाएगा, टॉमी के जो पिता होते थे, पिता थे ना, वो एक टीचर के जैसा ज्ञान रखते थे। क्वेश्चन नंबर आते हैं हम लोग 4 पे। क्वेश्चन नंबर 4 में आपसे कहा जा रहा है कि how many subjects, how many subjects are mention in this chapter. इस चैप्टर में कितने सब्जेक्ट को मेंशन किया गया है, तो इस चैप्टर में 3 सब्जेक्ट को मेंशन किया गया है। ठीक है, याद रखना है। Why would anyone write about school who said this, क्या हुआ, इसका कहने का मतलब है कोई स्कूल के बारे में क्यों लिखेगा, यह किसने कहा। कोई भी स्कूल का, आ, कोई भी स्कूल के बारे में क्यों लिखेगा, किसने कहा, टॉमी ने कहा, मार्गी ने कहा, मिसेस जॉन ने कहा या फिर ब्लेयर ने कहा, किसने कहा आपको बतानी है। तो राइट आंसर हो जाएगा क्या, मार्गी ने कहा था। किसने कहा था, मार्गी ने। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 6 पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 में कहा जा रहा है कि Margie's had to write out her homework, Margie's has write out her homework. इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब होगा मार्गिस को अपना होमवर्क लिखना था। ठीक है, किस में लिखना था, रशियन में लिखना था, पंच कोड में लिखना था, इंग्लिश में लिखना था, नन ऑफ this, यानी कि किस में लिखना था उसको, तो उसको जो अपना होमवर्क लिखना था पंच कोड में लिखना था। याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर आते हैं हम लोग 7 पे। कहा जा रहा है कि after fixing the mechanical teacher the big screen displayed. ठीक है, क्या होगा, द बिग स्क्रीन डिस्प्लेड। इसका क्या मतलब हो गया, इसका मतलब हो गया कि मैकेनिकल टीचर को ठीक करने के बाद बड़ा स्क्रीन प्रदर्शित करना क्या कहलाता है। ठीक है, मतलब मैकेनिकल ने जब एक, अ, स्क्रीन को ठीक कर दिया था तो फिर उसको क्या प्रदर्शित हुआ, क्या दिखा? मार्गिज का फेस दिखा, all the lessons and questions asked जो वो दिखा, ठीक है, या फिर, अ, ए रियल बुक, या फिर नन ऑफ दीज, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका option number, uh, B, all the lesson and question asked, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर आते हैं 8 पे। क्वेश्चन नंबर 8 में कहा जा रहा है कि the county inspector had a whole box of, ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। तो क्वेश्चन था हमारा the county inspector had a whole, whole of box, ठीक है, यानी काउंटी इंस्पेक्टर के पास एक पूरा बक्सा था। क्या चीज़ का बक्सा था, उसमें क्या रहता था, ठीक है, टूल्स एंड चॉकलेट्स रहते थे, tools with dials and wires रहते थे, या फिर पिंस रहते थे, या फिर बोथ ए एंड बी दोनों रहता था। तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, क्योंकि उसमें क्या रहता था, tools with dials and wires, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आते हैं हम लोग 9 पे। क्वेश्चन नंबर 9 में कहा जा रहा है why did Margie's hate school now more than ever. Margie's को अब स्कूल से जो है पहले से ज़्यादा जो है नफ़रत क्यों होने लगी थी, ये आपको बतानी है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ना वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा option number B, because of her scores in geography which get worse and worse, ठीक है। मतलब ज्योग्राफी में उसका जो नंबर ना बहुत कम आया था, पहले से भी और ज़्यादा नंबर उसका ख़राब होता चला गया था ज्योग्राफी में, इसके कारण, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आते हैं 10 पे। क्वेश्चन नंबर 10 में कहा रहा है कि Margie's was scornful about, Margie's was scornful, Margie का तिरस्कार किया जाता था, ठीक है। तो मार्गी का क्या चीज़ का तिरस्कार किया जाता, मार्गीज ने क्या, Margie's was scornful about, Margie's जो है किसके, अ, लिए तिरस्कार किया करती थी या फिर किया जाता था, ये आपको बतानी है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है option number B, knowing that the real book detailed about the school, यानी जानते हुए कि असली किताब में स्कूल के बारे में विस्तार बताया गया है, ठीक है। तो यही उसको इस, ये होता था, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। मैंने इसमें 10 ऑब्जेक्टिव सवाल आपको करवा दिया है। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। जल्द ही इसका पार्ट 2 लेकर आएंगे जिसमें आप लोगों को और भी ज़्यादा से ज़्यादा करवाया जाएगा, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसका नेक्स्ट पार्ट को पाने के लिए। हमारे व्हाट्सअप ग्रुप को ज्वाइन करके रखिए, क्योंकि नोटिफिकेशन नहीं जाने पर आपको ग्रुप में उपलब्ध करवाया जाएगा। मिलते हैं हम लोग अपने अगले वीडियो में। थैंक you.